हेलो बच्चों, hi everyone, my name is Reena Rao और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है साइंस इन 3D चैनल में। लास्ट क्लास में हमने डिस्कस करा था बेटा लाइट रिएक्शंस क्या होती हैं, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस क्या होती है। आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है डार्क रिएक्शंस क्या होती हैं। पहले मैं आपको थोड़ा रिकैप दे देती हूँ लास्ट क्लास का। अगर आपने मेरी लास्ट क्लास नहीं देखी है तो प्लीज जाके देखो, उसमें मैंने बहुत ईजीली कॉन्सेप्ट को क्लियर करवाया है 3D मॉड्यूल्स की हेल्प से। चलिए आज मैं आपको थोड़ा रिकैप दे देती हूँ कि लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस में हमने क्या पढ़ा था कि एटीपी और एनएडीपीएच हमें एज अ प्रोडक्ट मिलते हैं और थाइलाकोइड में, क्लोरोप्लास्ट में जो थाइलाकोइड होता है वहां पे रिएक्शन होती है। क्लियर है, ये हमने पढ़ा था। और डायरेक्ट सनलाइट को लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस यूज करती हैं। लेकिन डार्क रिएक्शन का मतलब ये नहीं है कि वो अंधेरे में हो रही है। डार्क रिएक्शन का मतलब ये होगा कि वो डायरेक्टली लाइट यूज नहीं कर रही है, वो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस के जो प्रोडक्ट्स हैं उनको यूज करेगी और शुगर्स बनाएगी। हमारा photosynthesis में यही तो होता है कि शुगर्स बनती है लास्ट में, एंड प्रोडक्ट हमारे पास शुगर होता है और ऑक्सीजन होता है। ऑक्सीजन हमें लाइट रिएक्शन से मिल गया था, अब हम देखेंगे शुगर्स कैसे बनती है। तो आइए और आगे देखते हैं कि डार्क रिएक्शन क्या होती है। सबसे पहले इसमें चलते हैं, बहुत सारी प्लांट सेल आ गई है, बहुत सारी प्लांट सेल के अंदर अगेन बहुत सारे क्लोरोप्लास्ट। यहाँ जो आप देख रहे हो इसमें क्या है कि स्ट्रोमल रीजन हाईलाइट हो रहा है। क्लियर है? स्ट्रोमल रीजन को क्लिक करते हैं, स्ट्रोमल रीजन में देखते हैं क्या होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं डार्क रिएक्शन 3 स्टेप प्रोसेस होता है। पहले हम एक बार पूरे स्टेप्स देखेंगे, उसके बाद मैं आपको डिटेल में एक एक स्टेप को समझाऊंगी। सबसे पहले होगा हमारा कार्बन फिक्सेशन। कार्बन फिक्सेशन में क्या होगा, और इसको हम कार्बोक्सिलेशन भी बोलते हैं, जिसमें carbon dioxide का एडिशन होगा। सेकेंड स्टेप होगा reduction of 3PGA to G3P। Phosphoglyceric acid को ग्लिसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट में कन्वर्ट करेंगे और उसका, उस प्रोसेस का नाम क्या होगा, रिडक्शन। और लास्ट में होगा रीजनरेशन। क्या होगा, रीजनरेशन। यहाँ पे एटीपी यूज हुआ, यहाँ पे एटीपी यूज हुआ। चलिए अब इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे एंजाइम कौन सा यूज हुआ है, वो है रुबिस्को। रुबिस्को एंजाइम जो होता है वो यूनिवर्स में मोस्ट अबंडेंट एंजाइम होता है। ठीक है, इसकी फुल फॉर्म क्या होगी, राइबुलोज 1,5 बिस्फॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेज। इसमें देखो कार्बोक्सिलेज भी है और ऑक्सीजनेज भी है। इसको हम लास्ट में डिस्कस करेंगे कि ये दो प्रॉपर्टीज शो कर रहा है, कार्बोक्सिलेशन भी कराएगा, ऑक्सीजनेशन भी कराएगा। चलिए इसको देखते हैं, कार्बन फिक्सेशन में हेल्प करेगा रुबिस्को। अब यहाँ पे एक CO2 का एडिशन होगा, रुबिस्को एंजाइम इस प्रोसेस को कैटलाइज करेगा।
हमारे पास आरयूबीपी नाम का एक मॉलिक्यूल होता है, राइबोल्यूज वन फाइव बिसफॉस्फेट, जो कि carbon dioxide जब उसमें ऐड होती है रूबिस्को के प्रेजेंस में, वो कन्वर्ट कर देता है उसको थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड में। क्लियर है? यहाँ पे हमारे पास एक शॉर्ट इंटरमीडिएट होता है जो कि अनस्टेबल होता है। जो जो मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है, फर्स्ट प्रोडक्ट होता है जो Calvin cycle का मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट, वो होता है थ्री पीजीए। इसीलिए इसका, इसका जो नाम है वो सी थ्री साइकिल है, क्योंकि फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट इसका क्या है, थ्री कार्बन कंपाउंड है। क्लियर है? अब देखते हैं राइबोल्यूज वन फाइव बिसफॉस्फेट के अंदर दोनों साइड फॉस्फेट ग्रुप्स अटैच्ड होते हैं और बीच में फाइव कार्बन चेन प्रेजेंट होती है। क्लियर है? पांच कार्बन की चेन प्रेजेंट है बीच में और साइड में दोनों एंड्स में फॉस्फेट लगा हुआ है। carbon dioxide की प्रेजेंस में पांच कार्बन आरयूबीपी के हो गए, एक कार्बन सीओ टू का हो गया, हमारे पास टोटल सिक्स कार्बन हो गए। लेकिन जो हमारे पास प्रोडक्ट मिलता है वो हमें थ्री थ्री कार्बन्स के दो प्रोडक्ट मिलते हैं। थ्री पीजीए के दो मॉलिक्यूल्स मिलेंगे हमें थ्री पीजीए के। क्लियर है? तो फर्स्ट प्रोडक्ट हमारा हो गया थ्री पीजीए, जो कि मोस्ट स्टेबल प्रोडक्ट है। फर्स्ट प्रोडक्ट ऐसा है जो स्टेबल है, अदरवाइज जो इंटरमीडिएट प्रोडक्ट जो होता है वो अनस्टेबल होता है। क्लियर है? सेकंड स्टेप हम देखेंगे। सेकंड स्टेप के अंदर क्या होगा, रिडक्शन होगा। और रिडक्शन में क्या होगा, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड जो बना था वो शुगर में, हमारा जो मेन मोटिव है वो ये है photosynthesis में, डार्क रिएक्शन में, कि हमें कार्बोहाइड्रेट्स चाहिए, हमें शुगर चाहिए। ये जो एसिड बना है ये शुगर में कन्वर्ट होगा और इस प्रोसेस को, एसिड से जो शुगर में कन्वर्जन होगा, इस प्रोसेस को हम बोलेंगे रिडक्शन। इस प्रोसेस के अंदर दो एटीपी खर्च हो जाते हैं और दो एनएडीपीएच एनएडीपी प्लस में कन्वर्ट हो जाते हैं। क्लियर है ये चीज कि हमारे पास यहाँ पे दो एटीपी यूज हुए और दो एनएडीपीएच यूज हुए हैं। क्लियर है? इस प्रोसेस को हम बोलेंगे रिडक्शन, जिसमें एसिड कन्वर्ट हो गया ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में, या फिर इसको हम ट्रायोज फॉस्फेट भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे? Triose phosphate. Second step clear है? कोई डाउट नहीं होना चाहिए आई थिंक। चलिए थर्ड स्टेप देखते हैं। थर्ड स्टेप में जाने से पहले मैं आपको बता दूं, ग्लिसरल ट्रायोज फॉस्फेट जो है इसके कुछ मॉलिक्यूल्स glucose में कन्वर्ट हो जाते हैं, कुछ मॉलिक्यूल्स glucose में कन्वर्ट हो जाते हैं और कुछ मॉलिक्यूल्स दोबारा से आरयूबीपी रीजनरेट कर देते हैं। रीजनरेशन थर्ड स्टेप का नाम इसीलिए है कि आरयूबीपी दोबारा से रीजनरेट हो जाता है और इस प्रोसेस में अगेन एक एटीपी खर्च हो जाता है। यहाँ पे हमारे पास टोटल इस साइकिल में तीन एटीपी खर्च हुए हैं और दो एनएडीपीएच खर्च हुए हैं। क्लियर है? ये बहुत एक इजी सा मैंने आपको समझाया है। अब हम देखते हैं, ये तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जो glucose है उसके पास भाई सिक्स कार्बन्स होते हैं, क्योंकि glucose क्या होती है, C six H twelve O six, यही होती है। अब हमें छह कार्बन चाहिए, लेकिन जो एक कार्बन का आ रहा है वो तो छह कार्बन फुलफिल कर ही नहीं पाएगा। यहाँ पे क्या होगा, आरयूबीपी के six molecules, six carbon dioxide use होंगे। ये एक साइकिल छह बार रिपीट होगी तब एक glucose का मॉलिक्यूल बनेगा। ये क्लियर हुआ? अब हम देखते हैं कि एक carbon dioxide मॉलिक्यूल में हमारे पास दो एटीपी तो सेकंड स्टेप में यूज हुए, क्लियर है? दो एटीपी हमारे पास सेकंड स्टेप में कवर यूज हुए और एक एटीपी जब रीजनरेशन हुआ तब यूज हुआ और दो हमारे पास एनएडीपीएच यूज हुए हैं। ये क्लियर है, ये बहुत अच्छे से क्लियर होगा। लेकिन glucose बनाने के लिए हमें चाहिए छह कार्बन, तो ये साइकिल सिक्स टाइम्स रिपीट होगी। तो सिक्स सीओ टू के लिए हमें कितने एटीपी चाहिएंगे? अगर हम भी इस पूरे प्रोडक्ट्स को सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें, टोटल थ्री एटीपी है तो three six eighteen ATP in six cycles and two NADPH है तो सिक्स टू ट्वेल्व एनएडीपीएच। ये हमारे पास इस साइकिल में यूसेज होगा एटीपी और एनएडीपीएच का, और हमें जो प्रोडक्ट्स मिलेगा वो मिलेंगे, प्रोडक्ट मिलेंगे वो मिलेंगे शुगर्स। क्लियर है? ये photosynthesis प्रोसेस की डार्क रिएक्शन थी। रुबिस्को जो एंजाइम है वो अगर carbon dioxide की प्रेजेंस में काम करेगा तो वो कार्बोक्सिलेज की तरह वर्क करेगा। अगर रुबिस्को ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा तो वो ऑक्सीजनेज की तरह काम करेगा। यहां हमने देख लिया कि carbon dioxide के साथ जब वो कंबाइन कर रहा है तो वो डार्क रिएक्शन कर रहा है। अगर ये ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा तो ये ऑक्सीजनेज की तरह काम करेगा। इसकी ये ड्यूअल प्रॉपर्टी होती है। अगर आपको देखना है कि ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा तो कौन सी प्रोसेस होगी, इसके लिए हमें कमेंट में जरूर बताओ और हमारी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।